गुद मॉर्निंग इस्टुडेंट्स आज हम जीके का लैसन एट सेफ्टी रूस के बारे में पढ़ेंगे सेफ्टी रूस सुरक्षा के नियम वी ओल शुड फॉलो रूस ओफ सेफ्टी तो कीप अवर सेल्फ एंड अदर्स सेफ हम खुद को और दूसरों को हमें खुद को और दूसरों को सुरक्षित रखने के लिए सुरक्षा के नियमों का पालन करना चाहिए कम्प्लीट दा फॉलोईंग स्टेट्मेंट्स वाइस चूजिंग दा करेक्ट आंस्वर स्रॉम दा ओप्शन गिवन एंड फ्रस्ट्थ ऑन दा रोड वी शूड वाक अलॉंग दा सलख पर हमें мहति है चलते हैं तो हमें कैसी किसके साथ चलना चाहिए शगले है फुट्पाथ मिडल ओप दा रोड पेस्टेरियर क्रोसिंग तो हमें कहां चलना चाहिए तो कहां करना चाहिए at jabra crossing, jabra crossing पर हमें सलक पाल करनी चाहिए, third, we should keep to the dash while driving or riding, हम जब कोई riding करते हैं, चल रहे होते हैं, या कुछ कोई भी convinced driving कर रहे होते हैं, drive कर रहे होते हैं, कार ऐसे, तो हमें कहां होना चाहिए, left side of the road, to the right side of the road, in the middle of the road, सलक के बीच में, सलक के बाईयोर, या सलक के दाईयोर, तो हमें जब कुछ drive कर रहे होते हैं, तो हमें सलक के बाईयोर रहना चाहिए, left side of the road, fourth, in case someone gets stuck to a live wire, we should separate him from the wire by pushing him with, अगर कोई बीचली से छिपक जाता है, तो हमें उसको किसके द्वारा किसे कैसे धक्का देकर हटाना चाहिए, उससे तारों से, bare hands, खाली हाथ, a dry wooden stick, लकडी के stick से, an iron wall, या किसी लोई की stick से, तो हमें क्या करना चाहिए, जब कोई बीचली से छिपक जाता है, caused by electricity, we should power, बीचली के कारण लगनी हुई आग से, बीचली के कारण जो आग लग जाती है, कहते हैं न में, short circuit हो गया, तो हमें वहाँ पर आग कैसे बुझानी चाहिए, sand on it, उस पर red डालनी चाहिए, water on it, पानी डालना चाहिए, kerosene on it, या उस पर kerosene डालना चाहिए, kerosene डालेंगी तो आग और लग जाएगी न, तो हमें वहाँ कैसे बुझानी चाहिए, sand on it, उस पर मिट्टी डालकर, 6. वाइर वर्किंग नियर फायर, वी शूट पुट अन, क्लोज ओफ, जब हम आग के आसपास काम करते हैं, इस लेसन को 2-3 टाइम्स रीड करेंगे,